नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डिस्कस करेंगे daily current affairs में 19th May 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके आगामी एग्जाम जैसे CHSL, combined graduate level, CPOSI, Delhi police, NTPC, intelligence bureau and other state services like UPPCS, Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh and banking services, इसके करंट अफेयर के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके डिस्कस करते हैं। आज का पहला जो सेगमेंट है नेशनल अफेयर, जिसमें राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है एनसीपीसीआर हेल्पलाइन संवेदना। इसको ध्यान रखेंगे, Samvedna helping mentally affected children who are suffering from corona virus. दोस्तों यह माता-पिता के संक्रमित होने व कोविड नाइन्टीन आइसोलेशन वार्ड में अकेलेपन का सामना कर चुके बच्चों का व्यवहार आक्रामक हो रहा। ऐसे में उनको मनोचिकित्सक के रूप में या उनके मनोवैज्ञानिक दशाओं का अध्ययन किया जा रहा है। तो संवेदना नामक यह कह सकते हैं पहल, जो कि किसकी है, एनसीपीसीआर की, यानी the national child protection commission is providing tele counselling to such people through the toll free helpline, जिसका नाम है संवेदना। अब यहाँ पर संवेदना का फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, यानी संवेदना का अर्थ है sanitising action on mental health vulnerability through emotional development and necessary acceptance. याद रखेंगे इसका फुल फॉर्म, यानी इस टोल फ्री हेल्पलाइन संवेदना के जरिए ऐसे लोगों का टेली परामर्श दे रहा है। कौन? एनसीपीसीआर, यानी राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग। तो the NCPCR has started a toll free helpline Samvedna in September 2020, यानी यह सितंबर 2020 से ही स्टार्ट किया है। अभी तक हजारों बच्चों को इसका लाभ मिल चुका है। तो इस तरह से यह हेल्पलाइन बच्चों की शिकायतों का निवारण करती है और यह हेल्पलाइन पूरे भारत में, होल इंडिया कह सकते हैं, help the children various regional language like Tamil, Telugu, Oriya, Marathi, Gujarati, Bengali, पूरे अक्रॉस इंडिया इन सभी बच्चों की मदद की जा रही है। तो यह टेली परामर्श सेवा जो टोल फ्री नंबर है 1800 129 2830 पर, यानी मंडे टू सैटरडे तक सुबह 10 बजे से दोपहर 1 बजे तक और दोपहर 3 बजे से रात 8 बजे तक यह सेवा उपलब्ध है। और इसके लिए तीन कैटेगरीज हैं, यानी in this the tele counselling is given to children under three categories. इसमें कौन-कौन सी तीन कैटेगरीज हैं? वह पहली कैटेगरी वह है कि वह बच्चे आते हैं जो क्वारंटाइन, आइसोलेशन, कोविड देखभाल केंद्रों में हैं, यानी उन बच्चों को जिनको क्वारंटाइन किया गया है, उनको सेपरेट कर दिया गया है, तो ऐसे में उनको उनका कह सकते हैं मनोवैज्ञानिक दशाओं को देखते हुए यह टेली परामर्श मदद कर रहा है। दूसरा जो है, दूसरा श्रेणी क्या है, वे जिनके माता-पिता या परिवार के सदस्य संक्रमित हो गए हैं, ऐसे में वह अकेलापन महसूस कर रहा है, तो इस तरह से उनकी भी मदद की जा रही इस संवेदना के माध्यम से। और थर्ड कैटेगरी है वे बच्चे जिन्होंने महामारी के कारण अपने माता-पिता को खो दिया है, यानी अब वह उनके माता-पिता नहीं हैं, ऐसे में यह टेली परामर्श काफी मदद कर रहा है, संवेदना काफी मदद कर रहा है। आपने देखा होगा रोज खबरों में सुन रहे हैं, जैसे दिल्ली सरकार कह रही है जिनके माता-पिता मतलब इस कोरोना वायरस में मर चुके हैं उनके बच्चों की देखभाल सरकार करेगी। इसी तरह से उत्तर प्रदेश सरकार ने भी आज घोषणा की है कि उन बच्चों के, अनाथ बच्चों के लिए सरकार मदद करेगी जो कोरोना वायरस से जिनके माता-पिता मरे हैं। तो इस तरह से यह बहुत ही अच्छी पहल है, संवेदना याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, MCCIA and NABARD launch India's first agri export facilitation centre in Pune. तो MCCIA का फुल फॉर्म क्या है? तो MCCIA मतलब Maharashtra chamber of commerce industry and agriculture. With the help of NABARD, NABARD has started India's first agri export facilitation centre, और वो भी कहाँ खुला है? महाराष्ट्र के पुणे में खुला है। कहाँ खुला है? महाराष्ट्र के पुणे में। ये ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और वो भी भारत का पहला है। तो इसका जो मेन उद्देश्य है, the objective of launching it is the boost agriculture export, यानी कृषि निर्यातों को बढ़ावा देना है। साथ साथ विश्व में कृषि निर्यात में भारत की हिस्सेदारी को बढ़ाना है। Increase India share of agriculture export in the world, ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है और यह उन सभी के लिए उपलब्ध होगा जो अपने उत्पादों को विदेशों में निर्यात करना चाहते हैं। In this way it help, यानी कह सकते हैं it will be help the farmers in exporting their product through agri exporter and export from the government. यानी इस तरह के यह कृषि निर्यातकों और सरकार के विशेषज्ञों के माध्यम से किसानों को उनके उत्पादों के निर्यात में मदद करेगा। और दोस्तों भारत कृषि निर्यात में कौन से स्थान पर है? थर्टींथ रैंक पर है, यह ध्यान रखेंगे। और भारत का जो कृषि निर्यात है 2018 और 19 की अगर हम बात करें तो भारत के कृषि सकल घरेलू उत्पाद के प्रतिशत के रूप में कृषि का जो निर्यात रहा है, यह फैक्ट है, इसे ध्यान रखेंगे, 9.9% रहा है, ध्यान रखेंगे। और 2019 एंड 20 में भारत का कृषि निर्यात 2.53 लाख करोड़ रुपए का था। तो इसकी कुल कृषि निर्यात जो टोकरी है विश्व कृषि व्यापार का सिर्फ 2.5% है। तो कृषि निर्यात में भारत का जो लक्ष्य है 2022 तक। कब तक? याद रखेंगे 2022 तक इसका लक्ष्य 60 बिलियन डॉलर यानी 60 बिलियन अमेरिकी डॉलर का है। यानी कितनी सारी संभावनाएं हैं और यह महाराष्ट्र इसमें अग्रणी है। महाराष्ट्र के पुणे में पहला एग्रो एक्सपोर्ट खोला गया है सेंटर, कहाँ? पुणे में। और M C M A C C I A का जो डायरेक्टर हैं श्री प्रशांत गिरबाने हैं, इसका हेडक्वार्टर पुणे में है। और NABARD के बारे में जान लीजिए कि इसकी स्थापना 1982 में हुई थी, इसका हेडक्वार्टर मुंबई में है और गोविंदा राजुलू इसके जो है करंट चेयरमैन हैं। या ध्यान रखेंगे चिंताला NABARD के वर्तमान अध्यक्ष हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंटरनेशनल अफेयर्स में। Iran develop its most important super computer Simorgh. ये ध्यान रखेंगे, ईरान जिसकी राजधानी तेहरान है, वहीं पर हार्मुज स्ट्रेट भी है, मानचित्र में जरूर देखिएगा। तो Iran has unveiled a new super computer, इसका नाम क्या रखा गया है? याद रखेंगे सिमोर्ग। यह जो है इस कंप्यूटर सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? सिमोर्ग, जो अब तक देश के पिछले सुपर कंप्यूटर से यह 100 टाइम अधिक यह पावरफुल है। तो सुपर कंप्यूटर को तेहरान के अमीर कबीर प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय यानी AUT द्वारा स्वदेशी रूप से विकसित किया गया है। इसका नाम एक पौराणिक फीनिक्स जैसे पक्षी सिमुरक के नाम पर रखा गया है। वर्तमान में सिमोर का प्रदर्शन क्षमता 0.56 पेंटाफ्लॉप्स है। हालांकि देश में दो महीने में एक पेंटाफ्लॉप तक पहुंचने की इसकी क्षमता का दावा कर रहा है। तो सुपर कंप्यूटर का इसका जो है इस्तेमाल कहाँ यूज होगा, तो यह जो है artificial intelligence workload, traffic and weather data and image processing में इसका यूज किया जाएगा। तो किसने तैयार किया है? ईरान ने। अब बढ़ते हैं दोस्तों, आज हमने एक नया सेगमेंट इसमें अटैच किया है, जोड़ दिया है, एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी। इसको डाउन टू अर्थ से हम लिए हैं। तो every year about one lakh twenty six thousand five hundred thirteen metric ton of plastic waste is reaching the sea through 1169 rivers in India. दोस्तों भारत में आप देख सकते हैं कि एक लाख छब्बीस हजार पांच सौ तेरह मीट्रिक टन प्लास्टिक कचरा भारत की ग्यारह सौ उनहत्तर नदियों के माध्यम से पहुंच रहा है। तो अभी हाल ही में शोध से यह पता चला है कि नदियों के जरिए समुद्रों तक पानी पहुंचने वाला करीब 80 फीसदी कचरा दुनिया की 1000 नदियां मुख्य रूप से जिम्मेवार हैं, जबकि बचा 20 फीसदी प्लास्टिक कचरा करीब 30,000 नदियों के जरिए समुद्रों तक पहुंच रहा है। यानी इसमें क्या है कि बड़ी नदियां तो ठीक, छोटी-छोटी नदियों का भी बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है जो कि इस कचरे को पहुंचा रही हैं। अभी आपने हाल ही में या हाल ही में क्या वर्तमान समय में ताउते नामक चक्रवात देखा होगा। मुंबई में बाढ़ की वजह से छोटी-छोटी नदियां आप देख रहे हैं कि कूड़ा कचरा लेकर के समुद्र में ले जाकर गिरा रही हैं। तो इस तरह से शोध के मुताबिक इन नदियों के जरिए हर साल तकरीबन 27 लाख मीट्रिक टन तक प्लास्टिक कचरा समुद्रों में पहुंच रहा है। इससे समुद्र का इकोसिस्टम पूरी तरह से इम्बैलेंस हो जा रहा है। इसमें भी शहरी क्षेत्रों से निकलने वाली छोटी नदियां सबसे ज्यादा प्रदूषित हैं। जैसे आप कानपुर में देखिए, टैनिंग उद्योग, चमड़ा उद्योग की वजह से कानपुर की गंगा नदी पूरी तरह से, अब देखिए वहां से वह बहते हुए पानी कहाँ जा रहा है, समुद्र में, सीधे बंगाल की खाड़ी में। गंगा नदी उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल होते हुए कहाँ जाकर, बांग्लादेश होते हुए, और इधर एक शाखा जो है पश्चिम बंगाल होते हुए बंग-, बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो इस तरह से यह कचरा लेकर जा रही हैं। इस तरह से बहुत सारी नदियां हैं। अगर हम बात करें तो इधर साबरमती है, माही है, नर्मदा है, ताप्ती है, मांडवी है, जुआरी है, शारावती है, भारत पूजा है, पेरियार है। इधर अगर बात करें तो सुवर्ण रेखा, बैतरणी, ब्राह्मणी, महानदी, गोदावरी, कृष्णा, पेन्नार, कावेरी, वैगई, ताम्रपर्णी, ये सारी नदियां हैं। तो कहीं ना कहीं इस तरह का कचरा लेकर यह समुद्र तक पहुंचा रही हैं। तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह वर्ल्ड में, वर्ल्ड मैप में अगर हम बात करें तो कौन सा देश हर साल कितना कर रहा है समुद्रों में प्लास्टिक प्रदूषण। तो नदियों के जरिए समुद्र में पहुंचने वाला जो प्लास्टिक प्रदूषण है, तो ये देख रहे हैं ना रेड, जो डार्क रेड है, एंड ये वाला देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ना भारत की स्थिति, अन्य ये सारे, ये चाइना है, इधर ब्राजील है, यानी जहां पर इस तरह का ज-, यानी जनसंख्या का संकेंद्रण ज्यादा है वहीं पर आप देख रहे हैं ना पूरा एशिया में यह दिख रहा है। तो यह क-, कारण जैसे आप देख सकते हैं फिलीपींस है, इंडोनेशिया है, थाईलैंड है, अपना भारत है, चाइना है, इन सब से कचरा समुद्रों में बहुत ज़्यादा मात्रा में। इधर अगर बात करें तो ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा जा रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, in earlier research it was believed that large river are mainly responsible for the plastic reaching the ocean which flows from one continent to another. यानी जो बड़ी नदियां होती हैं एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप, but according to this new research, जो नया रिसर्च आ रहा है, नए शोध में दिया जा रहा है कि small and medium size river है major role in increasing plastic pollution in the ocean. यानी अगर यह ऑप्शन आ जाए तो आप इसमें सबसे ज्यादा जो प्लास्टिक कचरा समुद्र में पहुंचा रही हैं तो बड़ी नदियों की अपेक्षा स्मॉल एंड मीडियम यानी छोटी और मध्यम आकार वाली नदियों की महत्वपूर्ण भूमिका हो जाती है। तो महासागरों में कितना प्लास्टिक कचरा नदियों के जरिए पहुंचता है, यह न केवल उन नदी घाटियों में उत्पन्न होने वाले कचरे की मात्रा पर निर्भर होता है। It also depend on the population and its density, economic development and how well the waste is being managed. यानी कि अब इसका प्रबंधन कैसे किया जाए, यानी वहां का जनसंख्या घनत्व, जितना विकास होगा जाहिर सी बात है वेस्ट भी उतना ज़्यादा बनेगा, और यही कारण है कि इतनी जो है ज़्यादा मात्रा में यह फैल रहा है। कि इसके साथ उन कारकों पर भी निर्भर करता है जैसे नदियों के जरिए समुद्रों तक पहुंचता है। इनमें जैसे बारिश है, वर्षा का, जैसे अभी देखिए चक्रवात आया है, इसके माध्यम से बहुत सारा कचरा जाकर समुद्र के किनारे फैल गया है। हवा का भी बहुत बड़ा योगदान है, तेज तूफान आंधी आई हुई है। भूमि उपयोग, जितना ज़्यादा हम भूमि का उपयोग करेंगे उसका ढलान, नदियों से दूरी, समुद्र से नदियों के बीच की दूरी पर भी निर्भर करता है। अगर समुद्र से दूर है नदियां तब प्लास्टिक कचरे पहुंचने की संभावनाएं कम रहती हैं। तो उदाहरण के लिए जैसे प्लास्टिक कचरे की नदी और समुद्र से दूरी जितना ज्यादा होगी उसके समुद्र में पहुंचने की संभावना उतनी ही कम होगी। तो according to research 455 river which are very small in size account for about 25% of plastic waste reaching the sea. सोचिए, छोटी नदियां हैं जो कि कुल प्लास्टिक कचरे का 25% अकेले ले जाकर के समुद्र में जमा कर रही हैं। वहीं 360 छोटी नदियां हैं जो 24%, 162 मध्यम आकार की नदियां 22। अब देखिए 18 बड़ी नदियां मात्र 2% प्लास्टिक कचरा और 6 बहुत बड़ी नदियां करीब 1% कचरे के जिम्मेदार होती हैं। वहीं विभिन्न आकार वाली नदियां प्लास्टिक प्रदूषण में 26% का योगदान देती हैं। तो समुद्र में प्लास्टिक कचरा फैलाने वाले सभी प्रमुख 5 देश एशिया में ही हैं। मैंने कि जैसा कहा था कि सबसे ज्यादा चूंकि विश्व की 60% जनसंख्या एशिया में रहती है और उसमें भी फिलीपींस नंबर 1 पे है, उसके बाद भारत है, मलेशिया, चीन, इंडोनेशिया शामिल हैं। तो यह सम्मिलित रूप से समुद्र में पहुंचने वाले प्लास्टिक कचरे के 79.7% हिस्से के लिए जिम्मेवार हैं। क्यों? क्योंकि एशिया में दुनिया की 60% आबादी रहती है। तो इस तरह से यह कह सकते हैं कि कई एशियाई देशों में लंबी तटीय रेखाएं, जैसे अपने भारत की अगर बात किया जाए तो कितनी है, 7,516.6 किलोमीटर तटीय रेखा है, जिसकी वजह से कचरा फैलने की संभावना अधिक रहती है। चीन में तटीय क्षेत्र है, इंडोनेशिया में है, फिलीपींस है, ये सब समुद्र के किनारे बसे हुए देश हैं। तो अकॉर्डिंग टू रिसर्च प्लास्टिक कचरे को समुद्र में डालने के मामले में फिलीपींस पहले स्थान पर है, जिसकी कैपिटल क्या है, मनीला है। वहीं पर इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट भी है, जिसकी करीब 4,820 नदियों के जरिए 3,56,371 मीट्रिक टन प्लास्टिक कचरा हर वर्ष समुद्र तक पहुंच रहा है, जबकि दूसरे स्थान पर हमारा भारत है। 1169 रिवर के जरिए 1,26,553 टन कचरा समुद्र में पहुंच रहा है। वहीं अगर मलेशिया की बात की जाए तो 73,000 मीट्रिक टन जो है प्लास्टिक कचरा 1070 नदियों के जरिए, वहीं 1309 नदियों के जरिए चीन में 70,707 मीट्रिक टन कचरा हर साल समुद्र तक पहुंच रहा है। तो इस तरह से समुद्र न केवल हमारे पर्यावरण और जलवायु के लिए बहुत मायने रखते हैं, साथ ही समुद्र और उसके आसपास वाले लोगों के जीवन और जीविका का मुख्य स्रोत भी हैं। अगर हम इन्हें नहीं बचाए तो आने वाले दिनों में और स्थितियां गंभीर होंगी। ऐसे में समुद्र में बढ़ता प्लास्टिक कचरा इन सभी के लिए बड़ा खतरा माना जा रहा है। तो ओशियन क्लीनअप द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार अब तक प्राप्त जानकारी के अनुसार कहा जा रहा है कि प्लास्टिक समुद्रों में रहने वाली 700 से अधिक स्पीसीज ज्यादा जो जीवों की प्रजातियों को नुकसान पहुंचा रहा है, जिनमें से करीब 100 पहले से ही खतरे में हैं। यही नहीं, इसकी वजह से समुद्री तटों के आसपास रहने वाले समुद्रों समुदायों को करीब एक लाख अड़तीस हजार सात सौ पचास करोड़ रुपए का नुकसान पहुंच रहा है। क्योंकि अब ये प्लास्टिक कचरा जो समुद्र में जा रहा है तो वहां के जो जीव और जंतु हैं वह सब इससे अवक्रमित हो रहे हैं। यही नहीं, प्लास्टिक में मौजूद हानिकारक केमिकल समुद्रों के जरिए मछलियों और अन्य समुद्री जीवों में जा रहे हैं, जिसका सेवन करीब आप देखा जाए तो 300 करोड़ लोग करते हैं। ऐसे में उस अनेक लोगों को स्वास्थ्य का नुकसान पहुंचने का खतरा है। तो दोस्तों, हमें इस समुद्र को स्वच्छ रखना है, वह भी हमारे लिए उतना ही महत्वपूर्ण है जितना हमारे लिए यह जल, नदियां या हमारा पर्यावरण। तो यह ध्यान रखेंगे दोस्तों। अब बढ़ते हैं next various national international personality news में डॉक्टर के के अग्रवाल। दोस्तों, कोरोना नामक इस महामारी में रोज देखा जाए तो कोई ना कोई सेलिब्रिटी कोरोना की वजह से दुनिया छोड़ रहा है। ऐसे में ये महान डॉक्टर यह जो है बहुत कह सकते हैं कि यह दोनों डोजेस लगवा भी चुके थे। इन्हीं इनकी मृत्यु के बाद फिर से चर्चा उठ गई है कि आखिर यह वैक्सीन लगवाने के बाद भी नहीं बच सके, तो ऐसे में वैक्सीन कितनी कारगर हो रही है। हालांकि मेदांता या एम्स के डॉक्टर्स का कहना है, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन का कहना है कि कृपया आप लोग सभी वैक्सीन लगवाएं। ऐसा कुछ केसेस में हो रहा है, जैसे के के अग्रवाल के केस में हुआ। यह जीवन के अंतिम क्षण तक लोगों को ऑक्सीजन के बारे में बताते रहे और लोगों को कोरोना से कैसे बचाया जाए लोगों को जागरूक करते रहे, लेकिन वह अपनी जान नहीं बचा पाए। तो के के अग्रवाल एक फिजिशियन और कार्डियोलॉजिस्ट थे। इनका जन्म 1958 को दिल्ली में हुआ था। नागपुर यूनिवर्सिटी से इन्होंने एमबीबीएस किया था और एमडी इन्होंने 1983 में किया था। दोस्तों, इन्होंने 2005 में डॉक्टर बीसी राय अवार्ड से इनको सम्मानित किया गया था, जो कि चिकित्सा के क्षेत्र का हाईएस्ट अवार्ड माना जाता है। इसके अलावा Rajiv Gandhi excellence award and Padma Shri award से भी, यानी जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जैसे भारत रत्न है, पद्म विभूषण है, पद्म भूषण है, पद्मश्री, तो पद्मश्री से भी यह सम्मानित हो चुके हैं। दोस्तों, आईएमए इसके पूर्व अध्यक्ष भी रहे हैं। वर्तमान में अध्यक्ष डॉक्टर जे ए जयलाल हैं।
आईएमए की स्थापना 1928 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और यह संगठन डॉक्टरों के हितों की रक्षा करता है। वर्तमान में 3 लाख से ज्यादा डॉक्टर इस संगठन के मेंबर हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Suzuki motorcycle India named Satoshi Uchida as company head. दोस्तों Suzuki motorcycle India private limited, जिसे एसएमआईपीएल कहते हैं, reported that it has appointed Satoshi Uchida as the company head. इन्होंने सुजुकी मोटर कॉरपोरेशन के वैश्विक सुधार के हिस्से के रूप में कोइचिरो हिराओ की जगह ली है। यानी इनके पहले कौन था? कोइचिरो हिराओ थे। तो विभिन्न वैश्विक बाजारों में 30 वर्षों से अधिक का इनका अनुभव है। दोस्तों सुजुकी मोटर कॉरपोरेशन यह जापानी कंपनी है, बहुराष्ट्रीय निगम, जो कि मिनामी कू में स्थित है जापान के। और सुजुकी मोटर कॉरपोरेशन के संस्थापक मिचियो सुजुकी रहे हैं और इनकी स्थापना 1909 में हुई थी। वर्तमान में इसके सीईओ हैं ओसामू सुजुकी, ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं banking and finance related news में, बात करेंगे Standard Chartered announces Covid relief measures for 25,000 employees in India. तो foreign lender Standard Chartered Bank on Tuesday announced a slew of COVID-19 relief measures to help its over 25,000 employees in the country amid the second wave of coronavirus infection in the country. यानी विदेशी ऋणदाता स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक के बारे में सुना होगा, जिसने देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर के बीच देश में अपने 25,000 से अधिक कर्मचारियों की मदद के लिए कोविड नाइनटीन राहत उपायों की घोषणा की है। तो इस तरह से the facility which also cover personnel handling global back office work include reimbursement of up to 2.5 lakh per patient if employees parent and parent-in-law were to the admitted in an intensive care unit. तो ये बहुत अच्छी पहल है चार्टर्ड बैंक की। तो इस तरह से भारत में कोरोना वायरस संक्रमण की दूसरी लहर के उभरने के बाद कई कंपनियों, विशेष रूप से बहुराष्ट्रीय कंपनियों ने कर्मचारियों के लिए समान सुविधाएं शुरू की हैं। इस अब बढ़ते हैं बुक्स एंड अवार्ड्स में। दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? रमेश पोखरियाल निशंक हैं। और यह रमेश पोखरियाल निशंक याद रखिएगा कि यह उत्तराखंड के मुख्यमंत्री भी रहे हैं। तो केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक को 2021 के लिए अंतरराष्ट्रीय इनविंसिबल स्वर्ण पदक से सम्मानित किया गया है। Doctor Nishank has been recognised for his extraordinary commitment and outstanding service to humanity through his writing, social and illustrious public life.
दोस्तों, और यह निर्णय महर्षि संगठन के वैश्विक प्रमुख डॉक्टर टोनी नादेर के नेतृत्व में गठित उच्चाधिकार प्राप्त समिति द्वारा उक्त विचार विमर्श के बाद लिया गया और यह सम्मान विश्वव्यापी महर्षि संगठन और उसके विश्वविद्यालयों द्वारा दिया जाता है, तो यह भी याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। पाब्लो एंड्यूजार डिफीटेड फेडरर, सोचिए रोजर फेडरर को हरा दिया जेनेवा ओपन 2021 में, यानी दो साल बाद क्ले कोर्ट पर उतरे 20 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन। उन्होंने जो है पहले दौर में ही बाई पाने वाले स्विट्जरलैंड के 39 ईयर ओल्ड फेडरर को जिनेवा ओपन टेनिस टूर्नामेंट के दूसरे दौर में दुनिया के 75 रैंक के खिलाड़ी पाब्लो एंडुजर ने 4-6, 6-4, 4-6 से हरा दिया है। इस हार के साथ ही फेडरर को अपने देश में 32 मैच से चला रहा विजय रथ भी थम गया है, यानी कह सकते हैं पिछले 2013 से वो हारे ही नहीं थे। बासेल ओपन के फाइनल में जुआन मार्टिन डेल पेट्रो के हाथों हार मिली थी लास्ट टाइम 2013 में, अब जाके वह हारे हैं। दोस्तों याद रखना, Pablo will now face local player Dominic Stephen Stricker in the quarter final, यानी क्वार्टर फाइनल में अब वो पाब्लो का सामना स्थानीय खिलाड़ी डोमिनिक स्टीफन स्ट्राइकर से होगा। 23 बार की, इसी में एक और न्यूज है, 23 बार की grand slam champion Serena Williams Emilia Romagna Open के दौर दूसरे दौर में ही कैटरीना सिनिकोवा के हाथों हार कर बाहर हो गई हैं। इस हार से सेरेना के दूसरे ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन की तैयारियों को झटका लगा है, क्योंकि अभी फ्रेंच ओपन 30 जून को पेरिस में होगा, रोला गैरा का मैदान, उसे क्ले कोर्ट भी कहा जाता है। जैसे फ्रेंच ओपन क्ले कोर्ट पे खेला जाता है और विंबलडन किस पे, याद रखिएगा ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। इसी तरह से याद रखिएगा ऑस्ट्रेलियाई ओपन और अमेरिकी ओपन जो है वह हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डेज में। कल ही का दिवस है वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे, 18 मई को ही मनाया जाता है। प्रतिवर्ष 18 मई को विश्व एड्स टीकाकरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, दोस्तों 1997 में 18 मई को मॉर्गन यूनिवर्सिटी में अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन द्वारा एक भाषण में दिया गया था। इसी के आधार पर विश्व एड्स टीकाकरण दिवस को मनाने का निर्णय लिया गया और इस दिन को HIV यानी human immunodeficiency virus vaccine awareness day भी इसे कहा जाता है। और इस बार का जो थीम है वह है वैश्विक एकजुटता, यानी ग्लोबल सॉलिडेरिटी इस बार का थीम है। और वर्तमान में बाजार में कोई लाइसेंस प्राप्त HIV टीका नहीं है। दोस्तों एचआईवी संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए अत्यधिक सक्रिय एंटी रेट्रोवायरल थेरेपीज के माध्यम से इसको कंट्रोल किया जाता है। इसको एच डबल ए आर टी कहते हैं, याद रखिएगा, highly active anti retroviral therapy, हाँ हार्ट याद रखिएगा। और इसे लगातार जिसको अगर एड्स हो गया है तो जीवन भर यह हार्ट को लेना पड़ेगा, ये ध्यान रखेंगे। तो इसमें जो शामिल है टीके, याद रखिएगा एचआईवी वैक्सीन ट्रायल नेटवर्क, यह एक गैर लाभकारी संगठन जो चिकित्सकों और वैज्ञानिकों को एचआईवी वैक्सीन के नैदानिक परीक्षण के लिए जोड़ता है। दूसरा है South African AIDS vaccine initiative, दक्षिण अफ्रीकी सरकार द्वारा स्थापित है। इंटरनेशनल एड्स वैक्सीन इनिशिएटिव, यह गैर लाभकारी संगठन एचआईवी वैक्सीन के विकास में तेजी लाने के लिए कार्य करता है, तो इसे भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, let us talk about some important fact में आज हम बात करेंगे, ये अक्सर आप लोगों की परीक्षाओं में आ जाता है, वनस्पति और जंतु वैज्ञानिक नाम। तो जैसे हम लोग मनुष्य हैं तो हमारा जंतु वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसैपियंस। बाघ का जो है याद रखिएगा, टाइगर का पैंथेरा टिग्रिस है। मोर जो कि हमारा राष्ट्रीय पक्षी है पाओ क्रिस्टेसस। ऊंट जो है कैमल, जिसको कैमलस डोमेडेरियस कहा जाता है। इसी तरह से लॉयन को पैंथे पैंथेरा लियो कहते हैं। इसी तरह से खरगोश, याद रखना इसको खरगोश रैबिट कहते हैं, याद रखना। तो इसको अरिक्टोलेगस कुनिकुलस कहते हैं। मक्खी, तो मक्खी जो है इसे फ्लाई कहते हैं, तो मस्का डोमेस्टिका याद रखिएगा। मेढक राना टिग्रीना उभयचर वर्ग का प्राणी होता है, याद रखिएगा। और नेक्स्ट है कैट, बिल्ली को फेलिस डोमेस्टिका कहते हैं, फेलिस डोमेस्टिका। डॉग, कुत्ते को कैनिस फैमिलियर्स कहते हैं। गाय का बॉस इंडिकस कहते हैं। आम को मैंगीफेरा इंडिका, धान को ओराइजा सटाइवा, वीट का ट्रिटिकम स्टिवम, मटर का पाइसम सेटाइवम। ग्रेगर जॉन मेंडल ने मटर पे ही किया था आनुवंशिक प्रयोग। मस्टर्ड, सरसों का ब्रेसिका कंप्रेस्टिस और लोटस कमल का नेलम्बो न्यूसीफेरा गार्टन कहते हैं। और दोस्तों गन्ना सुगर केन, इसको सुगर सुगरेंस ऑफिसेनेरम कहेंगे। और प्याज को ओलियम सीपिया, कॉटन को गैसिपियम कहेंगे। पीनट मूंगफली को इरैकिस हाइजोपिया कहेंगे। और कॉफी कॉफी अरेबिका कहा जाता है। और चाय को थिया सिनेंसिस कहते हैं, याद रखेंगे इन सबको। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही सुंदर उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं मोहम्मद हसन, रोली सरोज, सुभाष रानी, हेमंत शर्मा, इन्फिनिटी वर्ल्ड, ध्रुव पारिक, अनामिका राठौर, नीरज यादव, अनुराग उपाध्याय, निधि राठौर, चांदनी कुमारी, आयशा रहमान, विनोद जायसवाल, आर के सिंह, सूरज उपाध्याय, विदुषी तिवारी, मधु आशुतोष, तोहफा सबा तस्कीन, अनुपम मौर्य, पूर्णिमा जायसवाल, श्रवण खालिंग, विवेक यादव, वैष्णवी, अंजलि सिंह, काजोद यादव, करुणमय मिश्रा। तो इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। तो दोस्तों आप लोगों के सामने पहला क्वेश्चन है, which is the National Child Protection Commission toll free helpline that provide tele counselling to Covid affected people. यानी राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग टोल फ्री हेल्पलाइन कौन सी है जो कोविड प्रभावित लोगों को टेली परामर्श प्रदान करती है? सहनशील, आस्था, संवेदना या सहेली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where have MCCIA and NABARD started India's first agri export facilitation centre? Mumbai, Pune, New Delhi, Hyderabad. And next question है, where are the headquarter of NABARD situated? NABARD का मुख्यालय कहाँ है? Kolkata, Chennai, Bhopal, Mumbai. And next question है, which is the new super computer developed by Iran? Iran द्वारा विकसित नया सुपर कंप्यूटर कौन सा है? Mariam, Simorgh, Falcon, smart. Next question है, which is considered to be the highest award in the medical field in India? Bharat में चिकित्सा क्षेत्र में सर्वोच्च पुरस्कार किसे माना जाता है? Doctor B C Roy award, Shanti Swarup Bhatnagar award, Kalinga award, doctor P N Raju पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been conferred with 2021 international invincible gold medal? Prakash Javadekar, Ramesh Pokhriyal Nishank, Harshvardhan, Rajnath Singh. And next question है, who among the following is not a tennis player? निम्नलिखित में से कौन टेनिस खिलाड़ी नहीं है? Rafael Nadal, Pablo Andujar, Neymar, Roger Federer. And next question है, विश्व एड्स वैक्सीन दिवस या टीकाकरण दिवस कब मनाया जाता है? फिफ्टींथ में, सिक्सटीन, सेवनटीन या एटीन। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, Panthera leo is the scientific name of which of the following animal? बाघ, सिंह, जैगुआर या तेंदुआ, यानी टाइगर, लायन, जैगुआर या लिपर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the national bird of India is known by which scientific name? यानी भारत के राष्ट्रीय पक्षी को किस वैज्ञानिक नाम से जाना जाता है? ग्रीन पीफोल, कांगो मोर, पाओ क्रिस्टेटस, फासियानिडे। तो इसमें से इन दसों प्रश्न के उत्तर आप लोगों को देना है। आशा करता हूं कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share and subscribe के साथ साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।